आज इस पोयम को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इंग्लिश टू hindi करने जा रहे हैं। ये पोयम है हैरी बेन ने इसे लिखा है, treesarethekindestthingiknow। तो इस पोयम को देखिए हम जब पढ़ने जा रहे हैं ना, तो इसमें कुछ स्टेंजा जो है वो इसमें दिया हुआ है, जबकि मेरे इस बुक में, जो मेरे इस स्कूल के बुक में दिया हुआ है, इसमें कुछ स्टेंजा गायब है। तो पहले देख लेते हैं कहाँ तक दिया हुआ है और उसको फिर हम लोग जो छूटा हुआ है, जैसे जो देखिए कौन कौन सा स्टेंजा छूटा हुआ है। They give us fruit in leaves above and wood to make our houses of. ये वाला भी हम इस, मैंने डाउनलोड अभी किया हुआ है तो इसको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसमें ये ये काफ़ी साफ है, पहले इसी को देख लेते हैं, ठीक है। treesarethekindestthingiknow, यानी कि पेड़ सबसे दयालु थिंग्स हैं जिसको मैं जानता हूँ। इसका अर्थ होगा पेड़ सबसे दयालु थिंग्स हैं जिन्हें मैं जानता हूँ। They do no harm, they simply grow and spread a shade for sleepy cows and gather birds among the bough. देखिए यहाँ पर जो, अ, कवि हैं वो कह रहे हैं कि treesarethekindestthingiknow, पेड़ सबसे दयालु वस्तुएं हैं, थिंग्स हैं जिन्हें मैं जानता हूँ। They do no harm, harm का मतलब होता है नुकसान पहुंचाना, नुकसानदायक। They simply grow, वे किसी को बिना नुकसान पहुंचाए बस बढ़ते हैं। वे किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते, वे सिर्फ आगे बढ़ते हैं, वे बस बढ़ते हैं। एंड स्प्रेड, स्प्रेड मतलब फैलना, अ शेड मीन्स छाया, फॉर स्लीपी काउज, और सोई हुई गायों के लिए अपने टहनियों को फैलाकर छाया देते हैं। And gather birds among the bough, gather मतलब इकट्ठा होना, और बाउ का मतलब होता है टहनी, टहनियाँ। और पक, और पंछियों को, और पंछियों को अपने टहनियों पर इकट्ठा कर बैठाते हैं। बैठाने का मतलब आश्रय देते हैं, अपना घोंसला लगाने देते हैं, ये इसका मतलब आता है। And gather birds among the bough, यानी कि और पक्षियों को अपने टहनियों पर इकट्ठा कर बैठाते हैं। अब दूसरा स्टेंजा के लिए यहाँ पे चलते हैं। They give us fruit in leaves above and wood to make our houses of and leaves to burn on Halloween and in the spring new buds of green. They give us fruit, यानी वे हमें फल देते हैं।
And wood to make our houses of, और घर बनाने के लिए लकड़ियाँ देते हैं, या हम ऐसे बोल सकते हैं और इनकी लकड़ियों का इस्तेमाल घर बनाने में होता है। ठीक है, आगे है, आप देखेंगे यहाँ पे हैलोवीन का मतलब दिया है the night of thirty first October when it was believed. इसको थोड़ा सा जूम करने की मैं कोशिश करता हूँ, देखिए पढ़िएगा आप। हैलोवीन का मतलब होता है the night of thirty first October when it was believed in the past that dead people appeared from their graves and which is now celebrated in the US, Canada and Britain by children. इसका कहने का मतलब हैलोवीन का मतलब होता है, देखिए एच बड़ा में दिया हुआ है, इसका मतलब ये नाम है। हैलोवीन है कि 31 अक्टूबर की रात ऐसा माना जाता है कि जो, जो लोग मर गए हैं वे अपने कब्र से फिर वापस आएँगे और ज़िंदा हो जाएँगे, और ये जो, आ, प्रकट हो जाएँगे, अपीयर मतलब प्रकट हो जाएँगे, मतलब जो लोग मर गए हैं जिन्हें कब्र में दफना दिया गया फिर से वापस आ जाएँगे और वो प्रकट हो जाएँगे आपके सामने। और ये जो त्यौहार है वो बच्चों के द्वारा मनाया जाता है, यूएस, कनाडा और ब्रिटेन में ये मनता है, ये मनाया जाता है। तो क्या है हम देखेंगे, and leaves to burn on Halloween, और इनकी पत्तियाँ उस रात जलाते हैं। किस रात? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर की रात। क्यों जलाते हैं? ताकि जो लोग मर गए हैं वो फिर से वापस आ जाए। And in the spring new buds of green, और वसंत ऋतु में हरे रंग की नई कलियाँ ये देते हैं। कौन देते हैं? पेड़ देते हैं। And in the spring new buds of green, दो इसका हम देख लेंगे। And leaves to burn on Halloween, और इनकी पत्तियाँ हम हैलोवीन के दिन जलाते हैं। And in the spring new buds of green, और वसंत ऋतु में हरे रंग की नई कलियाँ ये देते हैं। आगे देख लेते हैं, यहाँ पे क्लियर है थोड़ा। They are the first when days begin, they are the first when days begin to touch the beams of morning sun, they are last to hold the light when evening changes into night. आगे पोएट कह रहे हैं they are the first when days begin, जब दिन की शुरुआत होती है तो वे जगने वाले पहले होते हैं। किसके बारे में? पेड़ के बारे में। ये कह रहे हैं कवि कि जब दिन की शुरुआत होती है, जब सूरज निकलता है, ठीक है, जब लालिमा फैलती है सूरज की, तो सबसे पहले यही होते हैं जगने वाले। कौन? पेड़। क्योंकि पक्षियाँ बैठी होती हैं, चहचहाती हैं ना, सब कुछ स्टार्टिंग होता है। तो touch the beams of morning sun, सूरज की किरणों को, बीम का मतलब होता है किरण, सूरज की किरणों को सबसे पहले पेड़ छूते हैं। कौन छूता है? पेड़ छूते हैं। They are last to hold the light, और सूरज की किरणों को अंत तक यानी शाम तक ये होल्ड करके रखते हैं। When evening changes into night, वे तब तक उस लाइट को, सूर्य की किरण को, बीम को रोक कर रखते हैं जब तक शाम रात में नहीं बदल जाता। जब तक शाम रात में नहीं बदल जाती तब तक वे उस लाइट को होल्ड करके रखते हैं। And when a moon floats on the sky they hum a drowsy lullaby of sleepy children long ago. Treesarethekindestthingiknow. And when a moon floats on the sky, float का मतलब होता है तैरना। जब आसमान में चंद्रमा तैरता है, जब चाँद आसमान में तैरता है, दे हम, हम का मतलब होता है गुनगुनाना। ड्राउजी, ड्राउजी का मतलब होता है ऊँघना, निद्रा में होना। ऊँघना मतलब उसको नींद आ रही है ना। निद्रा, निद्रा मतलब होता है सोना। लालबाई का मतलब होता है लोरी। इसका प्रोनाउंसिएशन लालबाई भी है और लूलाबाई भी है, दोनों आप बोल सकते हैं। ऑफ स्लीपी, स्लीपी मतलब सोता हुआ। तो देख लेते हैं। And when a moon floats on the sky, और जब चंद्रमा आसमान में तैरता है, दे हम ए ड्राउजी ललबाई, लालबाई, वे जम्हाई लेते हुए, मतलब of sleepy children long ago, यानी केवल वे जम्हाई लेते हुए, नींद लेते हुए, ऊँघते हुए बच्चों को लोरी सुनाते हैं। ड्राउजी लालबाई का, लालबाई का मतलब आधी नींद में वो बच्चा है, है ना, तो वे नींद लेते हुए या ऊँघते हुए बच्चों को लोरी सुनाते हैं। Treesarethekindestthingiknow, पेड़ सबसे दयालु थिंग्स हैं जिन्हें मैं जानता हूँ। ये था पोएम, इंग्लिश टू hindi मैंने इसे किया और इसका, अ, दो जगह से इसको लिया गया क्योंकि कुछ आधी अधूरी ही ये कविता इसमें थी मेरे, मेरे स्कूल के बुक में, जबकि दूसरे स्कूल के बुक में ना ये पूरी कविता थी। तो मैंने दोनों ले लिया कि चलिए इसको आराम से आप पढ़ सकते हैं। Okay, good night.